आज हम लोग वसी अमलिक जैव संचलेशन के बारे में अध्यान करेंगे वसी अमलिक जैव संचलेशन एवं अपचे भिन प्रक्रमों के द्वारा होता है और इसमें भिन इंजाइम समों भाग लेते हैं जो fatty acid synthesis है वसी अमलिक जैव संचलेशन कई जीवों के कोशा द्रव्य म में होता है परंतु पादपो में ये उनके प्लोरोप्लास में होता है वसी अमलिक जैव संचलेशन में एक तीन काबन परमानू मध्यस्त मैलोनिल को ए भाग लेता है मैलोनिल को ए का संचलेशन एसेटल को ए तथभाय काबनेट के द्वारा होता है ये क्रिया अनुत्रम्नी और Acetyl-CoA Carboxylase Enzyme द्वारा उत्प्रेरित होती है। ये इस Acetyl-CoA Carboxylase Enzyme में तीन सक्रेताइं उपस्थित होती हैं। ये हैं Biotin Carboxylase, Biotin Carrier Protein और Trans Carboxylase Enzyme, ये तीनों इन्जाइमिक सक्रेताइं, तीन भिन पॉलिपेप्टाइट शंकलाओं में बेक्टीरिया में उपस होती हैं। परन्तु जन्तों की जो Acetyl-CoA Carboxylase हैं, उनके एक ही पॉलिपेप्टाइट शंकला में तीनों सक्रेताइं उपस्थित होती हैं, अता वो बहु कार्यात्मक पॉलिपेप्टाइट शंकला है। और पाधपों के कोशाओं में दोनों प्रकार की Acetyl-CoA Carboxylase पाई के समीप ले जाती है, जहां Bicarbonate Ucid Biotin से जुड़ता है Biotin Carboxylase सक्रेता के द्वारा है। इस क्रिया के लिए उजा की आविशक्ता होती है, जो ATP विघटित होका ADP और PI में परिवर्टित होता है और वो उजा प्रदान करता है। इस तरह से Biotin Carboxylase हो जाती है। अगली के चरण में ये Biotin Carrier Protein Carboxylated Biotin को Trans Carboxylase के पास निकट लाती है। जहां Trans Carboxylase Enzyme, ये Carboxyl Samu को Acetyl Co.A पे स्थानांतरित कर देती है। जिससे Malonyl Co.A निर्मित होता है और Enzyme पुना अपने आरंभिक सरूप में वापस आ जाती है। तो इस नहीं से Malonyl Co.A निर्मित होता ह वसी अमलिस संचलेशन की सारी क्रियाएं एक Multi Enzyme Complex जिससे Fatty Acid Synthese Complex कहते हैं उसके द्वारा उत्प्रेरित होती है। जो E.Colica Fatty Acid Synthese Complex उसमें साथ भिन पौलिपेप्टाइड, साथ प्रिथक पौलिपेप्टाइड उपस्थित होते हैं। सब रोटीन स्क्रम से कारी करत हैं जिसे की Acetyl Co A और Malonyl Co A से पसी अमलिस संचलेशित हो सके। संपूर्ण प्रक्रियाओं के समें मध्यस से सयोजी आबंद के द्वारा इस कॉंप्लेक्स से जुड़ा रहता है। इस कॉंप्लेक्स में दो थायॉल समू उपस्तित होते हैं। उनमें से किसी एक समध्यस ज समू होता है। प्रतिक इंजाइम संकुल में इस तरह उपस्तित होती है कि उसकी सक्रियता उसका सक्री स्थल अपने से पहले प्रताबाद वाली इंजाइम के निकट हो। इसी का SH आम जो है वो मध्यस को हर इंजाइम तक ले जाता है और वो दिर्गी कृत होती हुए फैट अंतिमुत्पाद यो की पामिटिक अमल है वही मुप्त किया जाता है। यहाँ पर यह बेक्टीरिया और पादपू में पाई जाने वाली पाया जाने वाला फैटी आसिट सिंथेस कॉंपलेक्स है। इसमें साथ भिन सक्रियता हैं, साथ भिन पॉलिप्टाइड श्रंखला में उपस्तित हैं जो एक साथ जुड़ी हुई है। इसमें साथ सक्रियता हैं जो हैं दो भिन पॉलिप्टाइड श्रंखलाओं में उपस्तित होती हैं। जबकि जो जनतु वर्टी ब्रेट्स में जो फैटी आसिट कॉंपलेक्स पाया जाता है। उसमें साथ भिन पॉलिप्टाइड श्रंखलाओं में उपस्तित होती हैं। इन साथ पॉलिप्टाइड श्रंखलाओं में से एक असाइल कैरियर प्रोटीन हैं तथा छे इंजाइमिक आक्टिविटी उपस्तित होती हैं। जनतु की फैटी एसिट सिंथेस कॉंपलेक्स सबसे बड़ी यह डाइमर के रूप में कारे करती हैं। पॉलिप्टाइड उपिकाईयों पर समान आवेश तथा समान संग रिचना होती हैं। इसमें निमलिकित क्रम से यह इंजाइम सक्रेता हैं। उपस्तित होती हैं। कीटो असाइल सिंथेस, टांससाइलेस, इनॉयल रिड़क्टेस इसाइलिक्टेस, कीटो असाइल रिड़क्टेस, एसीप, थायो ऐस्तित यह दोनों उपिकाईयों हैं। फैशन में जुड़ी होती हैं। एक कशीर्श दूसरे के पुंच से जुड़ा होता है। इस इंजाइम में जो यह तभी कार्यात्मक होती हैं जब दोनों उपिकाई जब उपस्थित होती हैं, तो एक की दो और दूसरे की पांच सक्रेताइं मिलकर कारे करती हैं, और इसके जब पामेटिक अमल का संचलेशन होता है, तो यह डाइमर दो पामेटिक अडू एक साथ संचलेशन करता है, अगर यह उपकाईयों को प्रिथप कर दिया जाए, तो इ आसेटल कोई तथा ATP तथा NADPH उजासरोत के रूप में इनकी आविशक्ता होती है, जब पामेटिक अमल का संचलेशन, डीनोव सिंथिस, यकरित, एडिपोसाइट, रीनल कॉर्टेक्स, मस्तिश के इत्यादी में होती है, वसी अमल का संचलेशन, पुन्रावरित होने वाले चक्रों द्वारा होता है, संत्रिप्त एसल समू जो प्रथम चक्रों द्वारा निर्मित होता है, वो दूसरे चक्र के लिए प्रियाधार हो जाता है, और वो एसल समू और मैलोनिल समू मिलकर अगले चक्र के प्रियाधार होते हैं, सर्प्रतम इंजाइम के दोनों प्रिया ऑएंज़रा उन्जाइम पर लोड किया जाता है, तो आसेटल को ए के आसेटल समू को, आसेटल को ए, ACP Transacylase अन्जाइम की साहिता से, इन्जाइम के SACP समू पर लोड किया जाता है और फिर वहां से, असेटल समू स्थाणांतरित होता है बीटा कीटो असाइल ACP सिंथेज इंजाइम के सिस्टाइन अफशिष्ट पर तो वो सिस्टाइन के S से जुड़ जाता है असेटल समू दूसरी प्राइमिंग क्रिया में मैलोनिल को A को इंजाइम के ACP समू पर स्थानांतरित करते हैं इन दोनों क्रियाओं के दवारण दोनों क्रियादार इंजाइम पर वोड जाते हैं अगली क्रिया इसमें सब प्रतम मैलोनिल ACP का D-C terminal करन होता है और जो का अन ऑन बंता है वह Acetyl Sumo, Acetyl जो बीटा कीटो असाइल सिंथेज इंजाइम पर उपस्त है उससे संगनन करता है और Acetyl Acetyl ACP बनाता है ये क्रिया बीटा कीटो असाइल ACP सिंथेज इंजाइम दोआरा उत्प्रेरित होती है Acetyl Sumo का स्थाना अंत्रण इंजाइम के सिस्टाइन एसेज से Malonyl Sumo पर होता है और ये काबॉक्सलेट ग्रुप जो Malonyl को एक के निर्मार के समय जुड़ा था वो प्रिथक हो जाता है दो Acetyl Sumo के संगनन की क्रिया अत्यदिक Endagonic होती है तो D-Carbॉक्सली करंड से जो उजाइ होती है वो नया आबंद बनाने के लिए उजा प्रदान करती है इस प्रकास से Acetyl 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 Nirmit होता है फिर Beta-Keto Asyle Acetyl Reductase के द्वारा इस कीटो समू का जो तृतिकाबन परमानू पर उपस्थित है उसका अपचयन होता है ये ये Beta-Carbon आटम भी कहलाता है वो तृतिकाबन परमानू भी कहलाता है तो Acetyl Acetyl ACP का अपचयन Beta-Keto Asyle ACP Reductase के द्वारा होता है NADPH plus H plus अफकारब तुल्यांक का दाता है और इस क्रिया के पश्चाद D-Beta-Hydroxy-Butyral ACP निर्मित होता है अगली क्रिया में D-Beta-Hydroxy-Butyral ACP का निर्जली करण होता है एक जल का अणू निकल जाता है ये काबन परमानू दो एवं तीन से जल का अणू निकलता है इस कारण से द्वी आबंध निर्मित होता है तो ये क्रिया Beta-Hydroxy-Acetyl ACP Dehydrates या Dehydrates वारा उत्प्रेरित होती है इस क्रिया का उत्पाद Alpha-Beta Transbutanoil ACP है इस क्रिया के पशात फिर से अपचेहन की क्रिया होती है जो Inoil ACP Reductase वारा उत्प्रेरित होती है NADPH Plus H Plus अफकारफ तुल्यांक का दाता है वो NADP Plus में परिवर्तित हो जाता है और इस प्रकास से एक संत्रिप्त असाइल समू जिसे Butyl ACP कहते हैं वो निर्मित होता है इसके पशाद Butyl ACP समू पुना स्थानांत्रित हो जाता है सिस्टाइन के SH समू पर और फिर से ACP पर Balonil समू आता है और फिर ये क्रिया पुना 2 से 2 से 6 तक पुना दोराय जाते है 6 बार जिससे की Palmitoyl ACP निर्मित होता है अन्तता Palmitoyl Thioesterase Enzyme Palmitoyl को मुक्त कर देती है जिससे मुक्त Palmitate मिलता है और ACP पुना अपने अरंबिक सरूप में प्राप्थ होती है तो Fatty Acid Synthese की क्रियाएं पुना दोराय जाती है जब तक की Palmitoyl निर्मित न हो जाए प्रथम चक्र के पश्चाद Butyl Samoo का साना अन्तरण ACP के Synthese Samoo से Beta Keto Asyle ACP Synthese के Synthine S.H पर होता है जिससे नहीं चक्र का प्रारम होता है तो Butyl के पश्चाद 6 और पुन्ड प्रथम चक्र से अगर आरम करें तो इसने के संगनन और अपचेन के साथ चक्रों द्वारा Palmitoyl ACP निर्मित होता है Synthese Sunkul इस बिंदू पर रुख जाता है जहां पर Palmitate मुक्त होता है इसके पश्चाद पूर्ड प्रिया इस प्रकार से दर्शाई जा सकती है Acetyl Co A Plus 7 Malonyl Co A Plus 14 NADPH Plus 14 H तो प्राप्त होगा Palmitate Plus 7 Carbon Dioxide Plus 8 Co Enzyme A Plus 14 NADP Plus 6 जलके अनू पर परंतु Malonyl Co A जो है Acetyl Co A से यह निर्मित होता है और वही Carbon Dioxide निकल जाता है अता इसे इस प्रकार से भी दर्शाई सकते है 8 Acetyl Co A Plus 7 ATP Plus 14 NADPH Plus 14 H Plus तो प्राप्त होगा Palmitate Plus 8 Co Enzyme A Plus 7 ADP Plus 7 PI Plus 14 NADP Plus 6 H2 मैंुλλ 角 प्राप्त ही को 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 को